सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टाइटन कंपनी लिमिटेड के बारे में। सो टाइटन कंपनी लिमिटेड में दो पॉजिटिव अपडेट निकल के आ चुका है। उसमें से पहला अपडेट की अगर हम बात करें, जो उनके गोल्ड प्राइस प्रीमियम है, तो उनके जो चार्जेस है तनिष्क में आप देख पाएंगे नाइन टॉप सिटीज़ में हमें ये रिड्यूस करते देखने को मिला लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास। तो इसके पीछे का रीज़न है कि बहुत ही ज़्यादा हमें कंपटीशन देखने को मिला, बहुत सारे ऐसे लोकल जो ज्वेलर है वो भी चीज़ों को नो डाउट जो टाइटन कंपनी तनिष्क है ब्रांड, वो बहुत ही बड़े कंपनी है, लेकिन फिर भी जो लोकल ज्वेलर है वो बहुत ही हमें कम वैल्यूएशन में भी, बहुत ही कम प्रीमियम में अपना ये जो चार्जेस ले रहे हैं, जिनके चलते इनको भी अपने मार्केट शेयर को पोजीशन बना के रखने के लिए ये भी कुछ टॉप ऐसे नाइन सिटीज़ हैं जिनमें सबसे ज़्यादा हमें इनके प्रोडक्ट सेल होते देखने को मिल जाते हैं। उनमें जो कुछ प्रोडक्ट है उनके वो फिफ्टी परसेंट के आसपास हमें रिड्यूस करते देखने को मिल रहा है। इन सारी चीज़ों को देख के बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस जिनमें आई सी आई सी सिक्योरिटी है कि इन स्टॉक को एस्टिमेट किया अभी फेयर वैल्यू जो है आपको ट्वेंटी परसेंट के ऊपर देखने को मिलेगा, यानी कि इस लेवल पे अगर स्टॉक को फ्रेश बाय करके चलोगे तो आने वाले टाइम में आपको लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास आपको अच्छे खासे रैली दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। ये तो हो गया पहला अपडेट। अगर हम बात करें दूसरे अपडेट की, तो दूसरा अपडेट है दोस्तों म्यूचुअल फंड के होल्डिंग। जब भी ऐसे स्टॉक में देखो एक साल में कितना गिरावट हुआ, थर्टीन से लेकर फोर्टीन या फिफ्टीन सिक्सटीन परसेंट आप मान लो, पंद्रह सोलह परसेंट बाजार में इतने वॉल्टर होने के बाद भी ये स्टॉक ज़्यादा गिरते भी नहीं। अगर गिर, गिर भी जाते हैं थोड़ा बहुत तो आप बोल सकते हो कि आपके लिए लकी है या फिर बाजार के लिए लकी है, क्योंकि आप देख पाएंगे जैसे गिर जाते हैं उसमें म्यूचुअल फंड के होल्डिंग कितनी तरह से इंक्रीज होता है। मतलब इक्कीस म्यूचुअल फंड ऐसे जो कि इन स्टॉक में सेल किए, और फेब मंथ की मैं बात कर रहा हूँ, और नाइन्टी टू म्यूचुअल फंड ऐसे हैं जो कि इन स्टॉक में बाय किए। यानी कि जैसे ऐसे स्टॉक में गिरावट होता है म्यूचुअल फंड वाले और एफ एस डी एस अच्छे खासे हैवी हो जाते हैं ऐसे स्टॉक में और भी एडिशन बाइंग करने के लिए, क्योंकि पता है over the period long time में टाइटन जैसी कंपनी आपको रिटर्न ही देने वाला है, वो भी बहुत ही सेफली। तो अगर आपके पास टाइटन कंपनी है तो आप बिंदास होकर कंटिन्यू करके चल सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो ये जो आपको एक एक साल में सोलह सत्रह परसेंट गिरावट देखने को मिला है, तो इस गिरावट को देख के भी इन सोलह परसेंट करेक्शन भी में भी आप एक स्टॉल में तो बिंदास लगा के चल सकते हो। अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये आएगा कि सोलह परसेंट की गिरावट में कौन एक स्टॉल में लगाता है। दोस्तों ये जो टाइटन वाली कंपनी ये ज़्यादा गिरावट नहीं दिखाता है। अगर आप इसके पाँच साल के भी ग्राफ को देखोगे, कोविड में भी आप चले जाना, कोविड में भी हार्डली कितना होता है, चौबीस पच्चीस तीस परसेंट भी नहीं हुआ तो कोविड इतनी बड़ी, जबकि इंडेक्स तीस तीस चालीस चालीस परसेंट निफ्टी करेक्शन हुआ था। ये स्टॉक गिरते ज़्यादा नहीं है, अगर गिरते भी है तो तुरंत बाउंस बैक आ जाता है। बहुत ही स्मूथली चलने वाली कंपनी है। तो डेफिनेटली सोलह परसेंट की गिरावट में इस डेटा को देख के या फिर इस बिजनेस को देख के, इस कंपनी को देख के, टाटा ग्रुप से जुड़ा हुआ कंपनी है, आप डेफिनेटली सोलह परसेंट गिरावट में एक स्टॉल में ज़रूर लगा लेना। उम्मीद करना कि स्टॉक और नीचे आ जाए, कोशिश करना कि दो हज़ार के नीचे आ जाए, जो कि बहुत ही पॉसिबल, मतलब बहुत ही कम पॉसिबल है। अगर बाजार में बहुत ही ज़्यादा भूकंप आ जाए तभी जाके ये स्टॉक आपको दो हज़ार के नीचे आते हुए देखने को मिल सकता है, नहीं तो ये स्टॉक बहुत ही कम करेक्शन आपको दिखाता है। तो एक डिसेंट कंपनी जिनको डिसेंट चाहिए, जो सोचता है कि मैं लाख रुपए एक ही स्टॉक में लगाऊंगा, और मेरे पैसे बहुत ही कम ज़्यादा वॉलेटाइल हो, मतलब स्टेबल ग्रोथ दिखाए, ये रिटर्न कम मिले लेकिन जो ग्रोथ है वो बहुत ही स्मूथली चले, ज़्यादा वॉलेटाइल ना हो, तो आप टाइटन के बारे में डेफिनेटली विचार कर सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो tata elxsi लिमिटेड के बारे में। सो tata elxsi में कुछ दिनों से हमें बहुत ही ज़्यादा कंसिस्टेंसी स्टॉक में हमें गिरावट और गिरावटें देखने को मिल रहे हैं। पिछले एक मंथ की बात करें तो चार साढ़े चार परसेंट की करेक्शन, अगर सिक्स मंथ की बात करें थर्टी परसेंट की गिरावट, अगर पिछले एक साल की बात करें तो वैसे देखो कि नॉर्मल यहाँ से तो आपको बारह तेरह परसेंट करेक्शन देखने को मिलेगा, लेकिन एग्जैक्टली जिन्होंने हाल ही में बाय किया सितंबर के बीच में, तब से लेकर फोर्टी परसेंट से भी ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिल जाएगा। और ये गिरावट हमें कंसिस्टेंसी देखने को मिल रहा है। सो इस गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है? सो इस गिरावट के पीछे का दो रीज़न है, आप चाहो तो ऐसे ही बोल सकते हो, और उसमें से एक रीज़न आप ऐसे ही बोल सकते हो कि लगातार म्यूचुअल फंड के अच्छे खासे स्टॉक में एग्जिट होते हुए देखने को मिल रहा है। जैसे मैंने अभी आपको डेटा दिखाया कि सितंबर से, ये रहा सितंबर, आप देख पाएंगे छब्बीस हज़ार शेयर म्यूचुअल फंड ने सेल किया था। देन बात करें अक्टूबर में लगभग सिक्सटी फाइव थाउजेंड शेयर उन्होंने सेल किया था। उसके बाद नवंबर में थोड़ा सा बाय किया ग्यारह साढ़े हज़ार। उसके बाद जो सेलिंग है लगभग एक लाख शेयर के आसपास उन्होंने म्यूचुअल फंड ने सेल किया। उसके बाद जनवरी की अगर बात करें लगभग एट्टी फाइव थाउजेंड के आसपास, यानी कि जो ये सेलिंग है म्यूचुअल फंड के वो हमें सितंबर से देखने को मिल रहा है। और स्टॉक में भी अगर आप देखोगे तो सितंबर से आपको अच्छे खासे गिरावट देखने को मिलेगा, क्योंकि जो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है वो बहुत ही अच्छे खासे होल्डिंग होता है। तो म्यूचुअल फंड अगर लगातार इन स्टॉक में सेल करेगा, क्योंकि स्टॉक ने बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया, और कभी ना कभी तो म्यूचुअल फंड हो चाहे एफ एस हो चाहे डी एस हो, हर कोई अपना अपना प्रॉफिट बुकिंग करने का वो राइट है, वो कभी ना कभी अपना प्रॉफिट बुकिंग तो ज़रूर आपको करते हुए देखने को मिल जाएगा। और जब ये करेंगे तो अच्छे क्वान्टिटी के साथ ही करेंगे तो स्टॉक में आपको एक अच्छे खासे सेलिंग देखने को ज़रूर मिल जाएगा, या फिर स्टॉक में आपको अच्छे खासे गिरावट देखने को ज़रूर मिल जाएगा, जो कि आप सितंबर से आप देख भी पा रहे हो। साथ ही साथ अगर इस मंथ फेब की मंथ की अगर हम म्यूचुअल फंड होल्डिंग की बात करें सो इस मंथ में भी फेब मंथ में भी कंपनी का हमें नेट सेलिंग ही देखने को मिल रहा है। चौदह हज़ार शेयर आप ऐसा बोल एक्सिस ग्रोथ फंड ने हमें बाय किए और एच एस बी सी ने लगभग फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास शेयर्स उन्होंने सेल किया, जिनकी वजह से स्टॉक का जो प्रेशर है वो हमें अभी तक ही कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है। तो देखो जो म्यूचुअल फंड होता है एफ एस डी एस, वो उनकी भी अलग रिसर्च होता है, वो भी अपना कभी ना कभी प्रॉफिट बुकिंग तो ज़रूर करेंगे। ऐसे नहीं कि वो हमेशा के लिए सिर्फ बाइंग और बाइंग ही करते जाएंगे। जब उनका प्रॉफिट बनेगा, जब उनका टारगेट अचीव होगा, तब वो थोड़ा बहुत स्टेक वो भी सेल करते हुए देखने को आपको मिल जाएगा। जैसे कंपनी में ऐसे ग्रोथ आपको कंटिन्यू देखने को मिलेगा, वो दोबारा इन स्टॉक में बाइंग करते देखने को मिल जाएगा और स्टॉक में आपको दोबारा शानदार तेजी देखने को जरूर मिलेगी। ये तो आपसे नाउ चलते रहते हैं, कभी एफ एस बाय करेगा, कभी डी एस बाय करेगा, कभी डी एस सेल करेगा, तो कभी एफ एस बाय करेगा। ये तो दोनों में आपस में फ्लक्चुएशन चीज़ें चलते रहते हैं। लेकिन अगर कंपनी की बात करें दोस्तों, कंपनी बहुत ही फैंटास्टिक, बहुत ही कमाल की कंपनी tata elxsi देख amongst the world leading provider है दोस्तों डिजाइन और टेक्नोलॉजी सर्विस पे across the industry including automotive, media, communication और health. Tata Elxsi provide the integrated service for research, strategic electronic. तो बहुत सारे चीज़ों में हमें इनके योगदान देखने को मिल जाते हैं। मैक्सिमम आप बोल सकते हो कि ऑर्डर कुछ इनके घरेलू कंपनी से भी मिलते हुए देखने को मिल जाता है। साथ ही सिर्फ इतना ही नहीं कि कंपनी की चलो बिजनेस मॉडल देख लो, क्लाइंट बेस देख लो, साथ साथ कंपनी इस बिजनेस से कितना रन करके कितना अपना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं उसको भी चाहो तो आप देख सकते हो। पिछले 10-12 साल के डेटा देख लेना 2011 से कंसिस्टेंसी, पहले सेल्स सिर्फ 400 करोड़, अब लगभग 3000 करोड़। प्रॉफिट कितना था 47 करोड़, अब लगभग 1000 करोड़ के आसपास जाते देखने को मिला। तो ये कंसिस्टेंसी प्लेयर है। अगर कंपनी के क्वार्टरली बेसिस नंबर की बात करें तो कोई शक नहीं है, बहुत ही शानदार नंबर दिखाते हैं, चाहे ईयरली बात करें चाहे क्वार्टरली बात करें। और अपनी जो small cap mid cap company है, आईटी कंपनी, एक तो होते हैं लार्ज कैप आईटी कंपनी जिनमें TCS, Infosys, Wipro limited, L T T S, ये सारे कंपनी आ जाते हैं। और दूसरा में आते हैं दोस्तों, आप ऐसा बोल सकते हो कि मीडियम स्मॉल कैप कंपनी, उनमें आप देख पाएंगे tata elxsi और लार्सन एंड टुब्रो, ये भी हमें एक टॉप लेवल पे आते हुए देखने को मिल रहा है, एल टी टी एस। और इन सेक्टर में दोस्तों small cap mid cap IT company ये एक नंबर वन कंपनी है, एक लीडिंग कंपनी है, लगभग 40,000 करोड़ के आसपास इसके मार्केट कैप है। तो बहुत ही एक डिसेंट कंपनी है, बहुत ही शानदार कंपनी है। तो देखो इतना गिरावट होगा, जितना रिटर्न देगा स्टॉक, जो आपको इतने गिरावट देखने को मिल रहा है, तो इत-, अभी भी 517% की रिटर्न और इंक्लूडिंग 42% करेक्शन होने के बाद भी, तो जो स्टॉक आपको 5 साल में पाँच सौ हज़ार परसेंट रिटर्न देता, अगर ये गिरावट नहीं होता तो हज़ार परसेंट का रिटर्न था। तो कोई कंपनी अगर आपको 3 साल 5 साल में 1000% रिटर्न बना के देगा, तो कभी अगर उसमें गिरावट होगा, कोई ना कोई अगर प्रॉफिट बुकिंग करेगा तो इसमें नॉर्मल 30 40 50% तो नॉर्मल गिरावट होगा, जो कि यहाँ पे भी 60% गिरावट हुआ था। तो उस गिरावट के चलते तो आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। अगर आपके पास है और अपने टॉप पे बाई किया और एक ही साथ सारे इन्वेस्टमेंट कर दे, तो टाटा ग्रुप से जुड़ा कंपनी है और एक कंसिस्टेंसी कंपनी, अपने सेक्टर का एक लीडिंग कंपनी है, बहुत ही फैला हुआ है इनके बिजनेस है। तो प्लीज़ आपको कोई भी पैनिक करने की जरूरत नहीं, ना ही आपको पैनिक करके लॉस में बेचने के बारे में आपको सोचना है। हाँ, अगर आपने थोड़ा सा बाय किया तो डेफिनेटली इस 40-42% गिरावट में आप बिंदास इस लेवल पे लॉन्ग टाइम के लिए बिंदास एवरेज करके चल सकते हो, क्योंकि लॉन्ग टाइम में कंपनी आपको अच्छे रिटर्न बना के देते हुए देखने को जरूर मिलेगा। और इसी चीज़ों को देख के बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस के इन स्टॉक में बहुत ही हैवीली करेक्शन हो गया, कंपनी फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंसी अच्छे नंबर दिखाने वाली कंपनी, तो इस लेवल पे अगर आप स्टॉक को बाय करके चलोगे तो आने वाले टाइम में आपको साढ़े सात हज़ार तक टारगेट दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। तो अगर आपके पास है तो बिंदास आप होल्ड कर सकते हो। अगला स्टॉक है दोस्तों हमारा ethos लिमिटेड। तो ethos लिमिटेड के बारे में सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा, ये एक ऐसी कंपनी है बाजार में इतने प्रेशर होने के बाद स्टॉक नीचे तो जरूर जाता है, लेकिन उसके बाद वो दोबारा हज़ार के ऊपर आके सस्टेन करता है। तो आने वाले टाइम में शायद से ये कंपनी आपको एक बहुत बड़ी शानदार रैली दिखाते हुए देख-, दिखाते हुए देखने को ज़रूर मिल सकता है। जस्ट कंपनी अभी लिस्टिंग हुई, लेकिन लग्जरी वॉचेस से रिलेटेड इनके बिजनेस मॉडल है, तो डेफिनेटली इसको फोकस में रखना, अभी बाय मत करना। क्वार्टर थ्री के नंबर अच्छे आते हैं कि क्वार्टर फोर के नंबर भी अच्छे आते हैं, वो भी देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद चाहो तो थोड़ा सा स्टॉल में लगा के लिए आप लॉन्ग टाइम के लिए जरूर कंटिन्यू कर सकते हो। ये कंपनी रिस्क बहुत होते हैं और ग्रोथ भी बहुत होता है। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो मैं लेने अगर बात करें फ्राइडे के दिन तो हमें सर्किट लगते हुए देखने को मिला था। सो पिछले पाँच साल की बात करें तो हज़ार परसेंट गिरे और ये स्टॉक ऐसे ही चलते हैं। तो हाल ही में कंपनी एक के बदले चार शेयर के अनाउंसमेंट किया, उसके एक्स डेट निकल के आ चुका है जो कि नाइनटीन मार्च। उससे एक दिन पहले अठारह मार्च को अगर स्टॉक को बाय करोगे तो एक के बदले चार शेयर के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। सो वीडियो कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलता है ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।